तो हाई गाईज आपको एक पहले वीडियो में बताया था कि जब हमारे पास में टाउन ओल 12 आएगा तब हमारे पास में दो या दो से तीन केरेक्टर आएंगे जो कि बिल्कुल नियो पर उन में से एक करेक्टर क्लैश आफ लेंज ने हमें टाउनल 12 से दे दिया तो उसका क्या यूज देखेंगे विडियो में और कौन कौन से अपडेट्स धिये क्लेश ने देखेंगे में वीडियो में तो शुरू करने सब्सक्राइब आपसे गुजर्ग देना था हूं कि अ अपने मेरे चैनल सुब्सक्राइब नहीं किया तो गईस मेरे चैनल कर जिए क्योंकि चैनल पर हर दिन एक नए वीडियो प्लोट की जाती है जो वन एन पर संट रियल होती है तो चलेगा विडियो को शुरू करते है तो गईस हम चलते निउज ऑप्चन में और यहां पे ए आये अपडेट्स तो गईस यह वाले अपडेट्स आप जाके देख भी सकते हो जिनमें से में आपको में में अपडेट्स बता देता हूं पैका बैलेंसिंग जो की है लेवल पूर इस नाव अवेलेबल एट टाउन ओल लाइन इंस्टीड ऑफ टाउनल 12 तो गईसल लेवल टावर बैलेंसिंग थोड़ी कम थी अब इन्होंने थोड़ी हाई कर दी है बैलेंसिंग अब निचे चलते हम यहां पर एक वाल्स का देखते अपडेट्स जहां पर लिखावा है टाउन ओल 11 और लेवल 11 वाल्स के नाव भी अपग्रेटेट टू लेवल 12 तो जितने भी ल लेवल 11 की वाल्स लेवल 12 तक कर सकते हैं तो आपको स्क्रीन पर बहुत सारी इमेजेस दिख रहे होगी इनमें से यहां पर देख सकते हो एक ट्रेडर खड़ा है जो कि एक न्यूव करेक्टर है जब हम इस पर क्लिक करते तो यहां पर एक कोई मैजिक आइटम का साइन आता यहां पर एक New Character आ रहा है अब वह New Character कब तक आएगा यहां पर Clash of Clans उसका बता नहीं है कि कब तक यह New Character आने वाला है तो गैज में भी वन यांग टूबी में लाने वाले हमस केरेकटर कब आएगा यह किसी सी यूज होगा रिशे होगा ग truths शेटोव कॉर्स अगम में आप nom today ये बटन आता तो वाइस मेरे चैनल सब्डेट रहने कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राब भी कर सकते हो तो जैस अगर आपको ये वीडियो तैज अभी त्चिल को लाइक भी कर सकते आफ तो वेज मिलते एक नए वीडियो में तब तक लिए अलुदा ता में पॉत